Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 21 की answer key अभी तक, जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूं तभी तक रिलीज़ नहीं हुई है। अभी काफ़ी सारे स्टूडेंट ये कयास लगा रहे हैं कि क्या री नीट हो सकता है, इस कारण एनटीए द्वारा answer key जारी नहीं की जा रही है। तो मैं आपको बता दूं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। answer key, ओएमआर डिस्प्ले और रिजल्ट की डेट्स के बारे में एनटीए ने अभी तक कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया है कि ये कौन सी डेट को रिलीज होंगी। ये एनटीए के प्रीवियस ईयर के प्रोग्राम के मुताबिक बताया जा रहा है कि ये डेट क्या हो सकती हैं। इनमें एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन से दो चार दिन का समय कम या ज़्यादा लग सकता है। अभी रिजल्ट के लिए एनटीए द्वारा नॉर्मली एक महीने का समय लिया जाता है, तो हम मान रहे हैं कि ये टेन अक्टूबर के तकरीबन आ सकता है। टेन अक्टूबर से पहले काफ़ी समय है जिसमें answer sheet, OMR display और चैलेंज होना है, तो अभी इसमें समय है। ट्वेंटी ट्वेंटी में ही एनटीए ने answer key जल्दी रिलीज़ की थी, बाकी इससे पहले तो रिजल्ट से पाँच सात दिन पहले ही होती आ रही है ये। तो अभी वेट कर लेते हैं, शायद एक दो दिन के अंदर अंदर answer key रिलीज हो जाए। री नीट के बारे में जहाँ तक मेरे पास जानकारी है, अभी तक कोई सुप्रीम कोर्ट में केस नहीं लगा है, क्योंकि अभी तक सारे स्टूडेंट्स आ रहे हैं कि री नीट ना हो। काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो री नीट की डिमांड कर रहे हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो री नीट के पक्ष में नहीं हैं। ये सोशल मीडिया पर ही डिमांड की जा रही है। अभी तक सुप्रीम कोर्ट या फिर किसी हाई कोर्ट में ऐसा केस लगा नहीं है। मेरी बात से बहुत स्टूडेंट को बुरा लगेगा जो री नीट चाहते हैं, लेकिन ये फिर से यही बोल रहा हूँ कि फालतू में अपना समय वेस्ट ना करें। री नीट की कोई संभावना नहीं है। जिनके मार्क्स कम हैं वो ट्वेंटी टू के लिए अपनी स्टडी स्टार्ट कर दें। तो जैसे ही कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।